गासिपूर में एन्फोर्स्मेंट डिरेक्ट्रेट प्रवर्तर नेदेशाले की बड़ी कारवाई दिखाई दे रही है मुख्तार अंस्थार के परिवार और उनके करीबियों के हाँ पर रेट की गई है चापा मारा गया है तीन जगों पर ये कारवाई चल रही है विक्रम अगरहरी खान बस सर्विस के मालिक गणेश दत्मिश्रा के हाँ पर चापे मारी जारी है मुहमदाबाद में भी कारवाई की जारी है एडी के द्वारा तीन जगों पर एडी कारवाई कर रही है चापा मार रही है मुक्तार अंसारी के करीबियों के महा विक्रम मगरहरी इसके अलावा खान बस सर्विस के मालिक गनिश दत्मिश्रा के हाँ चापे मारी महमदाबाद में भी एक कारवाई चल रही है तो तीन जगों पर एक साथ एक्षन एडी का और ये तीनों ही जगें उन लोगों की हैं जो मुखतार इंसारी के करीबी है एडी के एक्षन की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं एडी के पहुचने के बाद सुरक्षा विवस्ता आप देख लीजिए मुखतार परिवार पर करवाई जारी करीबियों पर एडी का एक्षन मुखतार के मिश्रा बाजार टाउन हॉल रोजा और मुखमदाबाद में छाप में मारी मकान को सी आर पी एफ की टीम ने कब से में ले लिया मकानों को खंगाल रही है एडी की टीम ये ताजा बेट इस वक्त हमारे पास है बड़ी खबर इस वक्त हमें मिल रही है मुखमदाबाद में आजम खान के समर्थन में एक जुट हो रही है समाजवादी पार्टी मुखमदाबाद पहुंचे है समाजवादी पार्टी के सांसद और विधायक सांसद S.T.S.N. विदायक कमाल अख्तर भी बहां पर पहुंचे हैं और विदायक वहीम विदायक नवाब जान और विदायक रामपाल सब पहुंचे हुएं अबदुल्ल्ला आजम के नेत्रतों में कई विदायक डी आई जी से मिल ने पहुंचे हैं बड़ी खबर, आजम खां के समर्दन में एक जुट समाजवादी पार्टी एक जुट हो रही समाजवादी पार्टी की टीम यहाँ पर देखे आप यह त्समीरें, अबदुल्ल complete आजम, समाजवादी पार्टी के विदायक हैं, पुत्र हैं वो इसके लावा सांसे देस्टी हैसन, विदायक कमाल अख्तर ये सबी पहुंचे हैं विदायक वहीम, विदायक नवाब जान पहुंचे हुएं मुलादाबाद हमारे समभाद दाता अबैदर रह्मान हमारे साथ फोन लाइन पर जुल गए लगा है उसके बात से पूरी समाजवादी पारिटी इस बार लगता है कि अलर्ट मोड पर आ गई है मुरदवाद मंडल के जितने भी समाजवादी पारटी के विदायक हैं जहे वो नवाबजान खान हों या पहीम हों या समरपाल हों या पिर नासिर कुरेशी हों या कमाल अफतर हों या सांसद खुद एस्टियसन वो तमाम विदायक और सांसद जो है इक खच्चा होकर के एक मंडल की शकल में इस वक्त बात्कीत कर रहे हैं मुरदवाद रेंज के जो डियाईडी हैं शलम माथूर और इन लोगों की कहना ये है कि क्योंके आजम खान बीमार चल रहे हैं और ऐसे में जो मुखतमे दर्ज किये गए हैं वो गलत हैं एक बीमार आदमी इस तरह से कवाओ को नहीं दम का सकता और जिस तरह से उन पर 18 में नाइन मुखतमे पहले से थे और कल की तारीख में जो दो मुखतमे दर्ज हुएं इसको लेकर कि समाजवादी पार्टी पूरी तरीखे से उतर पर देश में आंदोलन के मूंड में हैं तमाम विधायों को से हमारी बात हुई है उनका कहना है कि आज एक विधायक पर मुखतमे दर्ज हैं कल बूसरे विधायक पर हो सकते हैं तो इसलिए समाजवादी पार्टी इस बार चुप बैटने के मूल में नहीं है और एक तरह की जो लामबंदी है वो समाजवादी में शुरू हो गई है कमाल अख्तर का आना स चाहत में नासर पुरैसी का अस बैटे विधायक हैं उसके साथी नसीर खान जो अजो है और चाहत stack उसकाईर अपना समाजवादी पार्टी से समर्थन से में लामदाक में वो लाम मद हो रहे हैं जो हमारे सूथ हैं वो ये बता रहे हैं कि समाजवादी पार्टी के जो विधायक हैं उनको ये आदेश दिया गया है कि वो अपने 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 इलाफों में मिटिंग करें और इस जीज़ का ग्रोध करें कि जो मुखदमे आजम सान पर दो दर्ज कि शलम मातुर उनके साथ इस ताइम उनकी बात की चल लए है और उनकी यही मांग है कि जो मुखदमे हैं वो वापस ले जाए हैं तो कहीं नहीं एक बार जो समाजवादी पार्टी है वो आजम खान के समर्थन में खड़ी हूँ भी भी दिखाई दे रही है जी बहुत शु चोरी पकड़ने गई थी बिजली विवाग की टीम और लोगों ने करमचारियों के साथ धका मुखी और गाली गलोच की है पीडित करमचारियों ने थाने में इसकी शिकायद दर्स कराई है बारा मंकी से खबर बिजली विवाग के करमचारियों से लोगों ने वहाँ पर अ बारा बंकी से बिजली विबाग के कर्मिचारी बिजली चोरी को पकड़े गए थे तो वहीं सुरुवाद में ही दो तीन लोगों के द्वारा जो है एक लोगों के द्वारा गार में मीटर बाइपास करके दो तीन इसी वगएरा इस्तेमाल किया जा रहा था तो उन्ही के द्वारा जब गये चिफ करने तो बिना मतलब जो है हमारे समबाद दाता सतीश कश्यप स्वक्ता हमारे साब वनान गजुग है सतीश ये कब का वाक्या है कितनी संख्या में बिजली विभाग के कर्मचारी थे और जिन लोगों ने उनके साथ अबदर्ता की उनकी संख्या कितनी थे देखिए जो मामला है ये बदो सराय कोतवाली छेतर का पड़ता है मेला राय गंज वहीं पर ये जो है सुबा सुबा की घटा है जहाँ पर जो है आज बिजली विभाग की जब टीम चेकिंग करने गई थी उस दावरान जो है वहाँ के जो ग्रामेड थे जो लोग जो है जो सराय में जो है बिजली वाग के कही अधिकारी वहां मौके पर है जो आरोपी है उन लोगों की खिलाप बाईयार दर्ज करवाली की तैरीश दिया है साथ ही साथ उनकी गिरिप्तारी की मांग कर रहे हैं लगातार जो है जिस तरह से बिजली चोरी रोखने के लिए उपर जो है और आज यह लोग सभी लोग जो है सुबा सुबा मॉर्निंग में ही मैला राइगंच वहां पर गए हुए थे और इस दवरान जब यह लोग चेकिंग कर रहे तो लगभग करीबन जो है दो से तीन दर्जन लोग जो है वहां अचानक आया और एक अठा हो गया हाथा भी करने लगे लिहाजा जो है वहां पर जो है मौकर को बुलानी परी बिजली वाग के अधिकारियों का जैसा कहना है अभी फिलहाल जो है लोगों की तिलाब कारवाई किया जाए तो आप कर्मिचारी में जिस तरह से लोगों बादा पहुँचाई है एक तो चोरी उपर से इसे ही जो है तो चोरी ओपर से लोगों का जब हमने पकड़ा और बताया तो फिर वो हमारे साथ अबदरता की ओए इधर लखींपूर में किसानों का धरनावरिशन शुरू जोरू हो गया है आज से 21 अगसं सान मापर जोरू है और शुचाईघ्गे और में जोगिंद्र उगाहा योगिंद्र यादो जैसे बड़े चेहरे भी शामिल होंगे पांच मांगों को लेकर किसान लखीमपूर में प्रदर्शन कर रहा है किसानों का धर्ना प्रदर्शन चुने ये देखिया 75 घंटों का धर्ना प्रदर्शन किसानों का बढ़े किसान नेता इस प्रदर्शन में शामल ना है राकेश चिकैत जोगेंदर पाल और योगेंदर यादो जैसे चेहरे इसमें शामल पांच मांगे हैं इन किसानों की जो प्रदर्शन कर रहे हैं लखिमपुर खीरी में किसानों का धर्ना शुरू हो चुका है सीधा आपको वही लिए चलते हैं लखीमपूर विवेक तिरपाटी हमारे समभाद दाता इस वक्त महां से हमारे साथ सीजा करेक्ट है और वो हमें तस्वीरे में दिखाने वाले हैं इस धर्ना प्रदर्शन की और बताने वाले हैं कि अभी तक कैसा रहा और आगे कैसा रह सकता है किसान में तक क्या रहे हैं विवेक बिल्कुल राजेन देखे ठीक गल्ला मंडी के गेट पर हूँ जहां पर आप ये सामने देख रहे हैं पुलिस फोर्स भारी पुलिस फोर्स तैनाथ है चुकि यहां पर 15,000 के आसपास किसान अभी आ चुके हैं विविन जन्पतों से यूपी के और इसके लावा देश के विविन परदेशों से यानि सबसे ज़्यादा संख्या अगर हम बात करें तो पंजाब से किसान आए है इसी लिए सुरक्षा के भी इंतिजाम किये गए हैं कई थानों की फोर्स तो है ही आसपास के जो जन्पत हैं लखीमपुर से सटे हुए शाजापुर हो चाहे चाहे सीतापुर हो सब ही जगे से पुलिस फोर्स बुला ली गई है कुछ दिर पहले यहाँ आई जी लखनव रेंज लक्षमी सिंग भी आई थी और उने पूरा विजिट किया था कि कहीं कोई दिकत ना हो लॉन और से रिलेटेड कोई प्राबलम ना हो तमाम रास्तों पर बैरिकेटिंग कर दी गई है तमाम रास्ते बंद किये गए हैं कई जिगे पर रूट डैवर्जन किया गया है सारी पुलिस फोर्स यहाँ पर अलग अलग ठानों की लगाई गई है यह देखिए सारे एक्टिव खले हैं पुलिस जो आफिसर्स हैं हमारे वो फोर्स एक्टिव है वो आने वाले हैं यानि 11 बजे का समय दिया था 11 बजकर 10 मिनिट होने वाला है कुछ छडों में वो यहां पहुचेंगे यही पास में गुरुद्वारा में वो रुके हुए ठहरे हुए और उनके साथ सारे जो बड़े किसान नेता हैं सभी गुरुद्वारा में रुके हुए ही देखिए मैं आपको अंदर अपने दर्शकों को दिखा रहा हूँ मंडी के गेट से गल्ला राजापूर मंडी के गेट से में गेट से बीतर एक दो मिनिट का रास्ता है जिसमें किसान अंदर जा रहा है और अंदर जो जहां पर धर्णा पदर्शन हो रहा है उस सजा हुआ है पूरा मंच सजा हुआ है वहां पर गुरुवारी चल रही है सुबह से लोग इखटा है और पूरे यानि एक तरह से देखे तो बड आज़ने इस सर से कर रहा है और अंदर ये रास्ता यहां से अभी थोड़ी दिर पहले ही अधिगारी निकले है डीम जो अभी बाहर हँने पुलिस फोर्स देखी वो बार-बार हर 10 मिनिट में यहां अंदर आका विजिट करते हैं बताते हैं लोको निर्देज देते हैं कि क इसी भी तरह की कोई कानून विवस्ता से संबंधित दिक्कत ना होने पाई और आप देख रहे हैं सामने वो जो भीड दिख रही है वहीं पर पूरा आयोजन है वहीं पर किसान इखटा है तीन अक्टूबर को यह घटना हुई थी पिछले साल 2020 को जब आठ लोगों की मौत साजिश में शामिल होते हुए बताते हुए कहा गया था कि उनको बरखास किया जाएं मंत्री मंडल से हाला की मांग उनकी नहीं मानगी लेकिन 120 भी लोग हैं लेखन और ग्रफतार किया गया था और निर्दोश है उनको जयल से तुरंत तकाल रीहा किया जाए बाहर किया जाए इसके आलवा अन्य मांगे की हैं जो बिजली से सम्दित हैं किसानों की मांगे पानी से आप देख तो सारा आयोजन किसानों के बड़ी तस्वीर दिखाई यहां पर विवेख और अभी दिखाते जा रहें ऑबी आपके बढ़ते जा रहें तो ये प्रमाइसेज ये परिसर बड़ा है और इसके अंदर विवस्था बड़ी दिखाई दे रही है आप नजर बना के रखिए विवेक आप कहा रहे हैं कि कुछी दिनों पर राकेश टिकेट पहुंच जाएंगे वहाँ पर धरना चल रहा है इसी कैमपस के भीतर तो वो तस्वीर जो वहाँ से आएगी वो भी हम आपको जरूर दिखाएंगे लेकिन फिलाल विवेक आपका शुक्रिया ये लखनेों से आ रही है एक बड़ी ख़बर के साथ ATS ने तीनों आतंकियों से दूसरे दिन पूस्थाच शिरू कर दी सबाउदीन, नदीम और सफुल्ला से पूस्थाच शुरू हो गई आज नदीम और सफुल्ला का आमना सामना भी कराये जाएगा बड़ी ख़बर लगातार दूसरे दिल ATS पूस्थाच कर रही है इन गरतार आतंकियों से सबाउदीन, नदीम और सफुल्ला आमना सामना भी कराये जाएगा आज नदीम और सफुल्ला का लगनों में जैशे मुहमद के आतंकि सफुल्ला के बारे में मदर्सों से बड़ा खुला सा हो रहा है मुस्लिमों के साथ होने वाली कुरूरता के वीडियो को दिखा कर वो ब्रेन वाश किया करता था ये आतंकि भगाया गया था बाद में प्रताबगड में उसका नाम लिखाये गया और बाद में उसने पढ़ाई छोड़ दी पड़ोसी देश में रहने वाले कौम के लोगों की मदद के लिए कहता था सफुल्ला भारत को गजवाई हिंद बराने का सपना देखता था नदीम और सफुल्ला कानपूर से गिरपतार सफुल्ला ने आटों के नाम भी बताए हैं यूपी के अलावा जारखंड, महाराष्ट, कश्मीर और गुजरात में अपनी सक्रीता की बात कबूल की है कानपूर, फतेपूर, भ्रियाग्रा समेथ तमाम कई जगों पर यवाओं को तैयार किया गया पांस साल से सोशल बीडिया के जरिए संदिग्द गति वीडियो में लिप था से अफुल्ला और धाई साल पहले पाकिस्तानी आतंकी संगठनों के सोशल मीडिया ग्रूप से जुड़ा हुआ अगली बड़ी कबर लकनों से है, तिरंगा यात्रा में हुए बावाल के मामले से जुड़ी है लापरवाई बरतने वाले दो दरोगाओं पर कारवाई की गई है जी हम, केला चौकिन चार्ज, रंजीत पाठक लाइन हाजर कर दिये गए बंगला बाजार चौकिन चार्ज, रिशिकेश राइब ही लाइन हाजर कर दिये गए और इस बावाल के मामले में अब तक चार लोग गरतार किये गए प्रणित पाठक लाइन हाजर रिश्य के श्राय लाइन हाजर बंगला बाजार चौकी के इंचार्च और आगे बरते हैं यूपी रोडवेज की बसों की खस्ता हाल पर अखिलेश शादों ने तन्सकसा है अखिलेश शादों ने ट्वीट कर केस पर हमला पुला है अखिलेश ने ट्वीट कर लिखा है कि यूपी रोडवेज की बसों का खस्ता हाल भी उतरप्रदेश की भाज़पा सरकार जैसा है जो तथा कथिक डबल इंजन की सरकार होते हुए भी विकास के मार्क पर चल नहीं पा रही है धक्का लगाने वाले यातरी कह रहे हैं कि धक्का लगाने के नाम पर महंगी टिक्टों में थोड़ा डिसकाउंट तो मिलना चाहिए तंज यूपी पर इवन निगम की बसों पर और उसकी हालत पर अखिली शादों का ट्वीट आप की स्क्रीन पर हमें रखा है लिखते हैं तता कथी डबल इंजन की सरकार के बाद भी विकास के मार्ग पर चीज़ें नहीं चल पा रही हैं अब धक्का लगाने वाले यातरी कह रहे हैं कि धक्का लगाने के नाम पर महंगी टिक्टों में थोड़ा डिसकाउंट तो बनता है यह रहा पूरा ट्वीट है उन्होंने तस्वीर भी शेयर कर दिये और इस तस्वीर के साथ ट्वीट में उनका व्यंग और तंस उत्तरप्रदेश परिवहन नेगम की सितिती पर इधर आगरा के भाशपा नेता पर पुलिस कर्मियों से अबदर्ता का वीडियो वारेल बुरा है आरोपी नेता का नाम मनीश साहू है और वीडियो में दिख रहा है कि उसने न सिर्फ बस्तलों की की बलकि पुलिस वालों को गालेया भी दी आरोपी नेता खुद को महानगर संगठन का पदादिकारी भी बता रहा है और दरोगा के सामने एकिवक की पिटाई भी करा है साथ साथ वीडियो बना रहे पुलिस कर्मियों के मोबाईल को चीनने की कोश्चिश भी की गए आगरा का माम नेता मनीश साहू का रहा है अगली बड़ी खबर रेलित पुर्से है बाल काटने के पैसे मागने पर पिटाई करने की खबर आ रही है दबंगो ने नाई की लाटी गंडों से पिटाई कर दी है और बीच बेचाव करने आई बहन के साथ भी अबदरता की गए सोशल वीडिया पर इसका वीडियो बारल हो रहा है जकौरा थाने के बासी का मामला है दबंगो ने नाई को लाटी गंडों से पिटा और उसका कसूर सिर्थ इतना था कि उसने बाल काटने के पैसे माग लिये थे वो काम जो उसने किया था उसका मेहनता ना मांग लिया था और उसके बाद दबंगों ने खुब पीटा इस नाही को जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसी खबर के साथ इस बिल्टिन में फिल हाल इतना ही लेकिन खबरों का सिसला एबी पी गंगा पर लगाता चारी है एबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी